परिचए आपकी जन्म दिन पर आपके एक दोस्त ने चौकलेट दी है एक अन्य दोस्त चौकलेट का एक और डिबबा देता है तब आपके पास कितने चौकलेट्स हैं? डिबबा खोले बगएर हम कुल चौकलेटों की संख्या नहीं जान सकते हैं ऐसी स्थिती में हम चौकलेट की अग्याद संख्या के लिए जरका प्रयोग करते हैं इस समीकरण को हल करके चौकलेट की अग्याद संख्या ग्याद कर सकते हैं उद्देश इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे समीकरण हल करना लंबाई और दूरी से सम्बंधि समस्याओं में इसका प्रेयोग करना समीकरण एक गणितिये कथन जिसमें दो व्यानजक हो और जिसे समता के चिन्ह से अलग किया हो उसे समीकरण कहते हैं समदा के चिन्ह के बाएं तरफ के व्यानजक का मान चिन्ह के दाएं तरफ के व्यानजक के मान के बराबर होता है समीकरण के कुछ उधारण है एक या दोनों व्यानजकों में चर हो सकते हैं जब किसी समीकरण में केवल एक चर हो, तो उसे एक चर वाला समीकरण कहते हैं, जैसे यदि किसी समीकरण में दो चर हो, तो उसे दो चर वाला समीकरण कहते हैं, जैसे रैखिक समीकरण यदि किसी समीकरण में चर एक्स की अधिक्तम घाद एक हो तो इसे रैखिक समीकरण कहते हैं जैसे दूसरे शब्दों में रैखिक समीकरण में सिर्फ रैखिक बहुपद होते हैं समीकरण के पक्ष समधा चिन के बाएं तरफ के व्यंजक को LHS और दाएं तरफ के व्यंजक को समी करण का RHS कहते हैं LHS और RHS समी करण के पक्षु होते हैं समी करणों के हल चर का वहमान जो समी करण को संतुष्ट करे उसे समी करण का हल कहते हैं निमन समी करण पर ध्यान दीजिए इसलिए 9 समी करण X जमातीन बराबर 12 का हल है क्योंकि यह समी करण को संतुष्ट करता है ध्यान दीजिये कि दूसरे माहन समीकरण एक्स जमातीन बराबर बारा के हल नहीं है क्योंकि वे समीकरण को संतुष्ट नहीं करते हैं समीकरण को हल करना समीकरण के संतुलन को बनाए रखने के लिए हम समीकरण के एक पक्ष में जो संक्रिया करें उसे दूसरे पक्ष में भी अवश्य करना चाहिए किसी समीकरण को हल करने का यह मूल भूत नियम है पक्षान तरण विधी हमने देखा है कि पक्षानतरण विधी किसी समीखरन को हल करने की सबसे सुविधा जनक विधी है किसी समीखरन का कोई पद जिसे एक पक्ष से दूसरे पक्ष में इस्थान आंतरण या पक्षानतरण किया जा सकता है अपना चिन बदल देता है, जैसे यदि x घटा 12 बराबर 5 तो x बराबर 5 जमा 12, यदि x जमा 1 बराबर कोश्ठक में घटा 2x, तो x जमा 2x बराबर कोश्ठक में घटा 1. एक पक्ष में यदि संख्या से किसी चर या अचर में विभाजन किया जा रहा है, तो पाक्षांतरण के बाद उसे संख्या से गुणन किया जाएगा, इसके उलट भी सत्य है, जैसे पांच x बराबर 10 हो जाता है, x बराबर 10 गुणा 5 बराबर 50 के, इस नियम के प्रेयोक से चरों को बाएं पक्ष में और अचर पदों को दाएं तरफ पक्षांतरण कर दिया गया है, साधारण समी करण उधारण 3a घटा 5 बराबर 16 को हल कीजिए, हल निम्न समी करण की गड़ना करने पर हमें प्राप्त होगा, a बराबर 7 दोनों पक्ष में चरवाले समी करण उधारण, x घटा 3 बराबर 5 जमा 5x को हल कीजिए, हल निम्न समी करण की गड़ना करने पर हमें प्राप्त होगा, x बराबर कोश्ठक में घटा 2 जटिल समी करण, उधारण 1, a बटे 3 जमा 1 बटे 4 बराबर, a बटे 2 घटा 2 बटे 5 हल निम्न समी करण की गड़ना करने पर हमें प्राप्त होगा, कोश्ठक में घटा 20, a बराबर कोश्ठक में घटा 78 शब्द समस्याएं, उधारण 1, एक संख्या दूसरी की आधी है, दूनों संख्याओं का योग 6 है, तो संख्याएं ग्याद कीजिए हल, मान लिजिए कि उनमें से एक संख्या एक्स है, अताहा दूसरी संख्या बराबर एक्स बटा दो, दोनों संख्याओं का योग बराबर 6 इस प्रकार x जमा x बटा 2 बराबर 6 यानि 3x बटे 2 बराबर 6 या x बराबर 12 बटे 3 बराबर 4 संख्याएं 4 और 2 हैं. जाजें, दोनों संख्याओं का योग 6 है, इस प्रकार उत्तर सही है. शब्द समस्या उदहरन तो, किसी भिन्न का अंश हर से 3 कम है. यदि अंश में एक का योग किया जाए, तो हर में 3 की वृद्धी होती है, और भिन्न एक बटा 2 के बराबर हो जाता है. असली भिन्न का पता कीजिए. हल, मान लिजिए कि असली भिन्न का हर एक्स है. यदि अंश हर से 3 कम है, तो अंश बराबर एक्स घटा 3. असली भिन्न बराबर एक्स घटा 3 बटे एक्स. नए भिन्न का हर बराबर एक्स जमा 3. नया भिन्न का अंश पराबर कोश्टक में X घटा 3 जमा 1 बराबर X घटा 2 नया भिन्न बराबर X घटा 2 बटे X जमा 3 नया भिन्न हो जाता है एक बटा 2 इस प्रकार कोश्टक में X घटा 2 बटे कोश्टक में X जमा 3 बराबर एक बटा 2 निम्न समी करण की गड़ना करने पर हमें प्राप्त होगा X बराबर 7 इसलिए चुकि असली भिन्न X घटा 3 बटे X बराबर 4 बटे 7 है जाचे असली अंश जमा 1 और असली भाजक जमा 3 होगा जो की बराबर होगा एक बटे 2 के अताह यह समी करण संतुलित है शब्द समस्या उधारण 3 यदि दो संख्याओं का योग 35 है और उनका अंतर 13 है तो संख्याओं ग्याद कीजिए हल जाचे दोनों संख्याओं का योग बराबर 11 जमा 24 बराबर 35 दोनों संख्याओं का अंतर बराबर 24 घटा 11 बराबर 13 अताह उत्तर से ही है उधारण दो संख्याओं का अनुपाद 3 अनुपाद 4 है दोनों संख्याओं का योग 56 है तो संख्याओं ग्याद कीजिए हल मान लिजे कि संख्याओं 3 एक्स और 4 एक्स है इनका योग 56 है साथ एक्स बराबर 56 एक्स बराबर 8 इसलिए संख्याओं 3 गुणा 8 बराबर 24 और 4 गुणा 8 बराबर 32 है उम्र संबंधी समस्या उधारण 1 अनिल अजित से 9 वर्ष बड़ा है 10 वर्ष पष्चार अनिल की उम्र उसके दूग नहीं होगी जितनी उम्र अजित की 10 वर्ष पहले थी उनकी वर्तमान उम्र ग्याद कीजिए हल मान लिजिए कि अजित की वर्तमान उम्र एक्स है दी गई सारणी को देखिए इस प्रकार बराबर X जमा उन्नीस समस्या में कहा गया है कि अपसे दस वर्ष पश्चाथ अनिल की उम्र उसके दोगनी होगी जितने उम्र अजित की दस वर्ष पहले थी आज से दस वर्ष बाद अनिल की उम्र बराबर X जमा 19 समी करण एक आज से दस वर्ष पहले अजीत की उम्र बराबर X घटा 10 समी करण तो अताहा इसे हल करने पर हमें प्राप्त होगा X बराबर 49 उनकी वर्ष मान उम्र है अनिल बराबर 48 वर्ष अजीत बराबर 49 वर्ष जाचे आज से दस साल बाद अनिल 58 वर्ष का होगा अजीत की दस साल पहले उम्र थी 29 वर्ष जाच 58 बराबर 2 गुणा 29 यहां LHS बराबर RHS लंबाई और दूरी की समस्या लंबाई और दूरी की समस्या उदारण तो एक आयत की लंबाई उसकी चोड़ाई से 6 इकाई अधिक है इसका परिमाब 20 इकाई है इसकी लंबाई और चोड़ाई ग्याद कीजिये हल मान लीजिये की आयत की चोड़ाई X इकाई है अताहा लंबाई बराबर X जमा 6 चोड़ाई 2 कोश्ठक में लंबाई जमा चोड़ाई बराबर परिमाब क्यूंकि परिमाब 20 इकाई है इसलिए लंबाई जमा चोड़ाई बराबर 10 इकाई होगी इस प्रकार X जमा कोश्ठक में X जमा 6 बराबर 10 या 2X जमा 6 बराबर 10 इसलिए 2X बराबर 4 और X बराबर 2 चोड़ाई बराबर 2 इकाई लंबाई बराबर 2 जमा 6 बराबर 8 इकाई लंबाई बराबर 8 इकाई आयो सम्बंधी सवस्या उधारण दो इस्थानों A और B के बीच 240 किलोमीटर की दूरी है एक मोटरसाइकल एक बिंदू A से और एक पदियात्री एक बिंदू B से A की ही समय से प्रारंब होते हैं मोटरसाइकल की चाल पदियात्री की चाल से पंदरा गुणा धिक है प्रारंब करने के तीन घंटे बाद एक बिंदू M पर दोनों मिले बिंदू A बिंदू B से कितना दूर है हल कुल दूरी 240 किलोमीटर है पान लीजिये कि पदियात्री X प्रतीघंटा की चाल से चलता है कुल दूरी बराबर 240 किलोमीटर पदियात्री दौरा तैकी गई दूरी जमा मोटरसाइकल दौरा तैकी गई दूरी बराबर 240 किलोमीटर इसे हल करने पर हमें मिलेगा X बराबर 5 वे एक बिंदू M पर मिलेंगे जो B से 15 किलोमीटर और A से 225 किलोमीटर दूर है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं एक या एक से अधिक चरों वाले दो बीजिये वेंजकों के बीच समधा कथन को समीकरण कहते हैं यदि किसी समीकरण में किसी चर यानि S की अधिक तमखात एक है तो इसे रैखिक समीकरण कहते हैं समीकरण को सत्य बनाए रखने के लिए समीकरण के एक पक्ष में की जाने वाली संक्रिया दूसरे पक्ष में भी करनी चाहिए पक्षांतरण विथी 1. कोई पद समीकरण के एक पक्ष से दूसरे पक्ष में पक्षांतरित किया जा सकता है लेकिन उसका चिन्न परिवर्तित हो जाएगा 2. यदि किसी एक बक्ष के चर या चर में किसी संख्या से विभाजन किया जा रहा है, तो बक्षांतरण के पश्चात दूसरे बक्ष में उस संख्या से गुड़न होता है किसी समीकरण को हल करते समय हम निम्न चरण प्रियोग में लाते हैं, अग्यात को चिनित करते हैं, दिये गए तत्यों को पहचानते हैं, दिये गए संबंधों के आधार पर समीकरण बनाते हैं, समीकरण को हल करके अग्यात का मान करते हैं, झाल झाल